इस घर की देलीज पर जहां मैं खड़ा हूँ इसी देलीज के उस पार एक ऐसी बच्ची ने जनम लिया जो देश के सबसे बड़े आबादी के लिहाद से सूबे की चार चार बार मुख्यमंत्री बनी जिया मैं बात करा हूँ बहन कुमारी मायवती की जो की बेस पी के अध्य इसा है और उनके परिवार के कुछ लोगों से भी आपको मिलवाते हैं कि बेंजी को लेकर उनका क्या रिष्टा है उनके साथ में और किस तरह से उनकी यादे हैं तो ये आप अंदर से जो घर देख रहे हैं इसी घर की जमीन पर यहीं पर जो बच्ची पैदा हुई जिसका नाम मायावती रखा गया और बाद में वो इस देश में ऐसा नाम बनी जो एक बहुत बड़ी महानाई का और नेता के तोर पर हमेशा हमेशा याद की जाएंगी ये वो घर है और यहीं पर उनका जनम हुआ पैतरक गाउं वाला कि फिर बाद में उनकी परवरिश दिल्ली मे हुई और वहीं पर उन्होंने पढ़ाई लिखाई की लेकिन ये पैतरक गाउंज जरूर है तो मेरे साथ उनके परिवार के सदेश्टें हैं मैं उनसे बात करूंगा और समझेंगा कि क्या कुछ रिष्टा है आप अपना नाम बताइए क्या नाम है मेरा नाम सशी जी मायव जा चुके हैं उनके पास मिल भी चुके हैं उनसे काफी बार जा चुके हैं तो बादलपूर में आती हैं बेंजी कभी हाँ वो आती थी अभी आई नहीं काफी टाइम हो गया है लेकिन आती थी को मतलब जो उनकी बाहर कोठी बनी हुए वहां तक आती है इस घर में भी आती जनम हुआ, वहां पर आप रहती हैं, दिन में आप यहीं सारा परिवार रहता है, तो क्या कुछ भावना है आती है। हमें बहुत अच्छा होता है, महसूस कि आज हम देखो उनके घर में रहते हैं, जहां उनकी पैदाइस हुई है, बहुत गर्व महसूस होता है, और मैं कभी मतलब, मैं आज ऐसी बात बता रही हूं कि कभी मेरी शादी भी नहीं हुई थी, उस टाइप पे, तो हमारे जो मतलब यह पहली बार बनी थी, तो तब कहा था मेरे पापा जी ने कि देखो, मतलब कहां से बादलपूर का नाम भी नहीं था, तो देखो कैसे गाउं से निकल कर गई है, जो मायती वो बनी है, महन जी मुख्यमंतरी, कैसा गाउं है, देखो उस टाइम, अबी थोड़ा गाउं में हम देख रहे हैं, तो अच्छी सड़के, अच्छे घर, कॉलेज बना दिया, उसके बाद बाद यहां, अच्छी सड़के भी अच्छी हो गई हैं, और कॉलेज बगरा, अच्छे बन चुके हैं, बच्चों के लिए भी, काफी, तो आपके जो घर के बाकी लोग हैं, वो लो में तो बहुत अच्छी थी, तभी तो आज इतना मतलब नाम कमालिया उन्होंने, कुछ तो उनमें खासियत थी, जो इतनी पोस्ट पे पहुंच चुकी हैं, वो इतनी अच्छी पोस्ट मिलिया उन्हें, तो मतलब जो हमारे जो बुजूरगां वो अच्छा ही बताते हैं उ उन्होंने महानत करके चुनाओ भी आ रहा है आपके यहां पे यूपी में चुनाओ है, डोजायर बाइस में लग रहा है बैंजी मुख्यमंतरी पांचवी बार बनेंगी, हाँ, पक्का लग रहा है हमें, और हमारी तो हमेशा से यही वो रहती है, कि उन्हीं के लिए बोट कुछ तो उनकी वो करेंगे, है ना, और कुछ उनकी वो निकालेंगे, कमिया कि यह कर दिया, वो कर दिया, यह नहीं किया, यह नहीं किया, तो यह तो हरूस में होता है, लेकिन आप खुश हैं, हम बहुत खुश हैं, और ऐसा, कोई ना कोई हमें आते ही रहते हैं, चैनल वा है मयोति जी वह पैदों थी इस बात कि हमें भाध गरभ होता है कि अपकी घर में कौन कोन है कौन रहता है मैं मेरे हवस्बेर नहार तीन बच्चे हमारे सबस्क्राइड थे बड़े हैं चीप दड़ें आपके परिवार की एक महिला इतनी बड़ी नेता बन गई चाहर बार मुख्यमंत्री बनी और उनका जो नाम है वो देश दुनिया में सब लोग जानते हैं तो बाकी जो परिवार के लोग हैं जो महिला हैं खास कर आपके परिवार की उनका राजनीती की तरफ रुजान नहीं होता है कि हमारी जब परिवार की एक महिला इतनी राजनीती में इतनी आगे चलेगी तो हम भी पॉलिटिक्स में चलेगा कि दिखो पॉलिटिक्स है ना कुछ लोग तो मतला अच्छा मानते हैं यह ऐसी चीज है कि एक बार अगर उधर को अदम रख दिया तो उधर से वापसी नहीं हो सकते हैं ना मानते हो ने इस बात को तो कुछ लोग तो हैं जो उधर की तरह हैं खुद मेरे हस्बेंड है क्योंक करते हैं तो जादे तर मीटिंग अटेंड करते हैं और जो वगेरा साथ के साथ चलती रहती हैं तो यह जो आपकी बच्चियां हैं बेटियां हैं यह अभी क्या पढ़ाई करने हैं कौन से कारियर में क्या करना चाहते हैं अभी तो वो तो अपने पापा की तरह डॉक्टर बनने की क्वाइस है उसकी तो अभी फिलाल में तो कर रही है एलेवन्थ में हो तो वो उसकी तो सोच यह कि मैं भी सी करके पापा की तरह बनूं डॉक्टर उसका कहना यह गया अच्छा अभी आप बहुत बात की अभी तो बहुत जी की सरकार अभी 2012 से पहले थी अभी तो फि देखते हैं न्यूज में देखते हैं तो जब जनता ही खुश नहीं है तो उनकी सरकार से क्या फाइदा फिर जो आज भी लोग याद करते हैं उनकी उसको है ना उनके कार्यकाल को जो उन्होंने किया था उस समय उनके जो उन्होंने काम केते बहन जी मनला हमारी जो बुआ थी फूराजी है मायोति उनके काम को देखते हुए उनका काम जो आखलेस्जि जी है और जो योगी जी है उनके काम को को वो बिलकुल मानते ही नहीं है कि उन्होंने कुछ किया है नहीं तो फिल पात साल में योगी में उखते हैंक जो हमारी 500 90 के मुटवाजी कर Kennel बहुत तो यूपी में फिर 2022 में कौन हमाय होती जी आप परिवार के इसले कह रहे हैं कि मूड है मूड है लोगों काम मूड है इस वार बहुत काफी रूजान हमारी वुगाजी की तरफ है जुका हुआ वो देखा है काफी लोगों अच्छा बहुत जी के बारे में एक चीज कि उन्हें कुछ टाइम हान मड़ जैसे जा रहे हैं कुछ लोगों के बीच उनकी कुछ बातों को सुनना चाहिए यह इतना जरूर है यह बातें सुनने के लिए मिलती हैं लेकिन फिर भी वह जहां पर भी हैं जहां पर भी बैठी ऒा worthy हैं यहीं से अपना काम करती हैं यह त पूरा करती है जो बीच के लोग है वो जनता तक नहीं पहुचा पाते हैं जो वो ओडर देती है लेकिन वो तो अपना काम पूरी महनत और इमानदारी से करती है लेकिन दस साल हो गए सरकार नी बनाता ही कहां कमी रह गई कमी उनमें नहीं है मलोग जो उनके जो बैठे हुए है ना बीच में कमी उनकी है हम उन्हीं की कमी बोलेंगे वो अपना काम पूरी महनत और इमानदारी से करती है वो महनत अभी रंग लाएगी हां महनत रंग क्योंकि आप है ना जनता भी जान चुकी है कि वह यह किसकी कमी है यह हमारी वुआ जी की कमी नहीं है यह जो बीच में है उनकी कमी है सारी सारी कमी उन्हीं की होती है उने लोगों की वो जनता तक उस बात को पहुंचाने में असमर्थ होते हैं पूरी तरह नहीं पहुंचा पाते हैं अच्छा ये घरजाम बने बैठे हुए हैं ये उस समय ऐसा ही था या फिर तोड़ के बनाई नहीं दूबारे फिनीसिंग करी यहां हमा इसमें दोजार चे में आ गए थे चे में उस समय यह आपने फिर इसको रिपेर किया और फिर से रहना से जब चालो किया था यह सशी जी थी जो हमें इस घर के बारे में बता रही थी कि बहन जी इसी घर में उन्होंने जनम लिया और जब यह वहां पर रह रही है तो इन्हें बहुत गर्व होता है और इनका साथ ही कहना है कि 2022 में बहन जी जो है वो दोबारा क्या वो पाँचवी बार मतलब अगर संक्या के लियाद से आप देखेंगे तो पाँचवी बार मुख कर रही है मेरे सयोगी मोहित और ज्रा अगले वीडियो में मिलते हैं साथियो